हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Rajasthan Academy पे। काफ़ी स्टूडेंट्स का मेरे पास कमेंट था कि उनको अपना सिलेबस डाउनलोड करना नहीं आ रहा है कि LLB फर्स्ट ईयर का क्या सिलेबस है, सेकेंड ईयर का क्या सिलेबस है, फाइनल ईयर का क्या सिलेबस है, एलएलएम फर्स्ट ईयर का क्या सिलेबस है और कौन से सेमेस्टर का किस प्रकार सिलेबस डाउनलोड होता है, उनको वो समझ नहीं आ रहा है, कहाँ से वो अपना सिलेबस चेक करे वो नहीं समझ आ रहा है। तो इसके लिए हमने एक सेपरेट वीडियो बनाना सही समझा कि उन सब स्टूडेंट्स की हेल्प हो जाएगी इससे। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपना क्लास का सिलेबस कैसे डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है, उसमें सर्च करना है ALU Jaipur. ALU Jaipur university आप करोगे तब आपके सामने फर्स्ट रिजल्ट के अंदर अपनी doctor Bhimrao Ambedkar law university की ऑफिशियल वेबसाइट आएगी, जहां पे जो ये वेबसाइट के ऊपर आपको लोगो दिखाई देगा, जो ऑफिशियल लोगो है वो उस पर क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये पेज ओपन होने के बाद आपको सबसे पहले आपको एग्ज़ाम और रिजल्ट के ऊपर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में आपको देखो दो चीज़ें आपको बताती हूँ मैं। इस पेज में एक तो जो भी नई नोटिफिकेशंस आती है आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड कि कब फॉर्म स्टार्ट हुआ है, एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में, ऑफिशियल ऑर्डर क्या है फॉर फीस के लिए स्टूडेंट्स का, और सारा जितना भी कब एग्ज़ाम डेट आएगी, कब फॉर्म स्टार्ट होंगे, कब टाइम टेबल होगा, कब रिजल्ट आया, ये सारी नोटिफिकेशन यहीं पे आती है और मैं यहीं से आपको डाउनलोड करके इसको आपको मतलब चैनल पे प्रोवाइड करवाती हूँ। तो आप यहाँ से नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं। आपके पास कोई भी क्वेरी होती है तो तुरंत आपको यदि चेक करनी होती है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं सिलेबस का। तो देखो इसमें ऑप्शन मिलेगा आपको एग्जामिन एग्जामिनेशन सिलेबस, तो उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर आपने क्लिक किया तो इसके अंदर जो यूनिवर्सिटी जो जो कोर्स करवा रही है उन सब के सिलेबस आपको मिलेंगे। देखिए सबसे पहले इसमें एक नंबर पे लिखा हुआ है पीजी एलएलएम सेमेस्टर वाइज, जो एलएलएम एक साल में होती है उसके बारे में सिलेबस है। फिर उसके बाद में जो यूजी और पीजी कोर्सेज है उनके बारे में है। फिर आपके क्या बोलते हैं जो यूजी और पीजी कोर्सेज हैं इसके अंदर आपके नॉर्मली जो एलएलबी, जो थ्री ईयर एलएलबी होती है और टू ईयर एलएलएम होते हैं वो सब इसके अंदर आएंगे। फिर आप दो तीन चार नंबर पे देख पा रहे हैं कि अलग अलग जैसे जो सब्जेक्ट्स है, कोर्सेज है, जो एक साल का डिप्लोमा है उनका अलग है, जो बी ए एल एल बी है सेमेस्टर वाइज उनका सिलेबस, जो B B B A L L B है सेमेस्टर वाइज उनका सिलेबस, और जो यूजी का थर्ड ईयर एल एल बी है उसका सिलेबस। तो यदि आप एल एल बी के स्टूडेंट हैं तो आपको पाँच नंबर वाले पे क्लिक करना है, जिसमें आपको तीनों ईयर के सिलेबस आपको देखने को मिलेंगे। इसी प्रकार यदि आप एलएलएम के स्टूडेंट हैं टू ईयर वाले में तो आपको छः नंबर पे क्लिक करना है। यदि आप बी ए एल एल बी कर रहे हैं तो आपको तीन नंबर पे क्लिक करना है, और B B A L L B कर रहे हैं तो आपको चार नंबर पे क्लिक करना है। इसी के साथ यदि आप कोई डिप्लोमा कर रहे हैं साइबर क्राइम एंड ऑल foren science diploma ये सब कर रहे हैं तो आपको सात नंबर पे क्लिक करना है। इस प्रकार आपके सारा सिलेबस डाउनलोड हो जाएगा। अब आपका सिलेबस रिलेटेड कोई और भी क्वेश्चन है, कोई और क्वेरी है तो वो भी आप हमें पूछ सकते हैं। जैसे मैं आपको एक डाउनलोड करके दिखा देती हूँ। इसमें आ गया एल एल एम जो पीजी कोर्स है उसका सिलेबस, और फिर उसके बाद में हमें पीडीएफ ओपन करनी है। ये देखिए L L M two year courses, ठीक है, first year and second year. इसमें आपका जो सब्जेक्ट है वो भी आ जाएगा। देखिए फर्स्ट ईयर का सबसे पहले सिलेबस आ गया, ये देखिए पांचवा पेपर तक हो गया। अब आपका L L B second year आया है। सेकेंड ईयर के अंदर अलग अलग सब्जेक्ट होता है। ये कॉन्स्टिट्यूशन लॉ से आपकी जो फर्स्ट ब्रांच है उससे है। यदि आपका सब्जेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन है तो फर्स्ट वाला आपका रहेगा। उसके बाद यदि आपका पहले ये पेपर हो जाए पाँच, उसके बाद सेकेंड ब्रांच आपकी रहेगी international law and human resources या ह्यूमन राइट्स, ठीक है, ये आपका सेकेंड ब्रांच के अंदर पेपर जो होगा वो सब है। इस प्रकार सभी आपके पेपर आपको देखने पर मिलेंगे। आप जिस भी ब्रांच से है उसका आप सेव कर लीजिए, अपना सिलेबस नोट कर लीजिए। वीडियो यूज़फुल लगा, अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करें आपकी doctor Bhimrao Ambedkar law university की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। और किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम इश्यू के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें टेलीग्राम पे चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। इसी के साथ में आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं और अब हम स्नैपचैट पे भी वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, वहाँ पे भी आप हमसे जुड़ सकते हैं स्नैप के through. Thank you for watching.